तीन क्रशी सुधार कानूनों की बाद इस समय ज्वलंत मुद्दा है। लेकिन मैं धन्यवाद देना चाहूँगा प्रतिपश के सबी मेंबर्स को भी। उन सब ने किसान आंदोलन पर भी चिंता की। किसान आंदोलन के लिए जो सरकार को कोसना आवश्यक था उसमें भी कोई कंजूसी नहीं की। और कानूनों को काले कानून भी जोर देकर कहा। कि मैं किसान यूनियन से भी दो महीने तक यही पूस्ता रहा। कि कानून में काला क्या एक मुझे बताओ तो मैं उसको ठीक करने की कोजिस दरूब। लेकिन मुझे वहां मुझे मुझे वहां भी मालूम नहीं पड़ा। और जब प्रेदिपक्ष के मेंबर्स ने भी दिपेंद भाई आप गौर से सुना कि कानून खराब हैं कानून को रिपिल कर दीजिए वह होई जाएंगे और ऐसा वैसा सब लोगों ने अपनी बात की और करना भी चाहिए उने लेकिन कानून के प्रावधान को ये किसान के प्रदिकूल है ये उचे कम किसी ने बताने की कोशिस नहीं की सबी किसान भाईयों को हाद जोड़ के राम राम सस्रिया काल सलाम किसान भाईयों दो दिन पहले हमारे देश के क्रिशी मंत्री नरेंदर सिंग तोमर जी ने लोकतंतर की आत्मा कहे जाने वाले संसद में एक बहुत बड़ा जूट बोला क्रिशी मंत्री ने कहा संसद के अंदर कि भई इन तीन कानूनों में काला क्या है ये कोई नहीं बता रहा है और किसान सिर्फ इतना कह रहे हैं कि ये तीन कानून काले कानून है माननिय मंत्री जी आपको हम याद दिलाना चाहते हैं कि तीन दिसंबर को जो बैठक हुई थी विग्यान भावन में हमारे सभी किसान नेताओं ने एके करके सेक्शन वाइज आपके सामने इन कानूनों की गलतियों को बताया था और उस समय ना तो मंत्री जवाब दे पाए थे और ना ही सरकार के अधिकारी कोई जवाब दे पाए थे लेकिन उसके बहुजुद आपने संसद में ये कहा कि अब तक किसी ने ये नहीं बताया है कि इन कानूनों में काला क्या है तो आज हम दोबारा से आपको ये बता रहे हैं इन कानूनों में क्या क्या काला है और किस तरीके से ये तीन किर्शी कानून किसानों की मौत के फरमान है बहुत सारे किसान भाईयों के भी हमारे पास फोन आई मेसेज आए कि एक बार दोबारा से explain किया जाए कि कानूनों में कहां कहां खामिया हैं कहां कहां पे गलतियां हैं तो बहुत कम शब्दों में आपको बताता हूँ संक्षिप्त में कि इन कानूनों में क्या क्या दिक्कत है सबसे पहली बात ये है किसान भाईयों नौजवान भाईयों कि जो इन कानूनों का आधार है वो आधार ही गलत है All over world ये experience रहा है कि जब जब फसलों के procurement system में सरकार का रोल कम होता है और private industry का रोल बढ़ता है तो किसानों का exploitation भी बढ़ता है मैं आपको दो-चार example देता हूँ जो एक कानून अभी लाए गए हैं इनको आसान भाशा में हिंदी में कहते हैं मुक्त बाजार की नितियां यानि free market की नितियां यही कानून दो से तीन दशक पहले western countries में आये थे वहां का क्या हाल है यह जरा आप थोड़ा सा जान लीजिए यह free market की policies आने से पहले अमरीका में किसी भी किर्शी उत्पाद के किसी भी agriculture product के final retail price का 40% किसान की जेम में जाता था यानि कोई भी किर्शी उत्पाद यानि यादी market में 100 रुपे का अब दिखता था तो उसमें से 40 रुपे किसान की जेम में जाते थे लेकिन जब से free market policies अमरीका में लागू हुई तो किसी भी agriculture product के final retail price का मातर 15% 15% किसान की जेम में जाता है यानि अब 100 में से मातर 15 रुपे किसान की जेम में जाते हैं और वो 25 रुपे वो अब व्यापारी बड़े बड़े corporate की जेम में बड़ी बड़ी कंपनियों की जेम में जाते हैं तो इसके बाद से लेके अब तक 2021 तक ब्रिटेन के अंदर 31,690 small dairy farms बंद हो गए लेकिन हैरानी की बात ये है कि dairy farm तो बंद हो गए लेकिन दूद का production बढ़ गया अब ये कैसे संभव हुआ इसका कारण ये रहा कि बड़े बड़े dairy farms खुल गए बड़े बड़े corporate गहानों का पूरा hold हो गया और जो छोटे किसान थे जो small dairy farms थे वो पूरे तरीके से वो बरबाद हो गए और तीसरी और महतवपूर्ण बात लगबग दो से तीन दशक हो गए ये वेस्टन कंट्रीज में ये policies लागू हुए उसके पाउजूद अमरीका के अंदर अमरीका की सरकार ने अभी जस्ट गेर दो साल पहले 847 बिलियन यूएस डॉलर का सबसीडी बिल पास किया एक साल में अमरीका के अंदर एक किसान को 42 लाख रुपे की सबसीडी मिलती है यदि हम बात करें यूरोप में 100 बिलियन डॉलर की सबसीडी दी जाती है OECD देशों में 240 बिलियन डॉलर की सबसीडी दी जाती है चाइना में 212 बिलियन डॉलर की सबसीडी दी जाती है नौरवे में प्लस 60 परसेंट की सबसीडी दी जाती है और हमारे देश में माइनस 5.7% की सबसीड़ी दी जाती है यानि किसान को कुछ मिलता नहीं है उल्टा किसान से ले लिया जाता है हमारे आपे किसान को मिलती है 282 डॉलर की सबसीड़ी मात्र तो अब इसमें समझने की बात ये है कि यदि ये फ्री मार्केट की पॉलिसिज इतनी ही अच्छी होती यदि ये फ्री मार्केट की पॉलिसिज किसान के लिए इतनी ही फाइदे मंद होती तो ये Western countries की सरकारे अपने किसानों को इतनी भारी भरकम सबसीडी देने को आज क्यो मजबूर हैं? यदि ये policies इतनी अच्छी होती तो वहागा किसान माला माल होता और सबसीडी देने की कोई जरूरती ना पड़ती? तो Western countries ये सभी इतनी भारी भरकम सबसीडी दे रहे हैं इसका मतलब ये हुआ कि ये free market policies किसान को बरबाद करने वाली और corporate को फाइदा पहुचाने वाली policies हैं अब हम यदि अपने ही देश की बात करें 2006 में बिहार के अंदर APMC मंडी सिस्टम समाप कर दिया गया और उस समय बड़े बड़े नारे दिये गए थे कि private अक्षेक्तर बहुत निवेश करेगा और बिहार का किसान माला माल हो जाएगा आज बिहार के किसान की स्तिती क्या है? बिहार के कई जिलों की मेन फसल है मक्का, उसका सरकारी रेट यानि MSP है 1850 रुपया क्विंटल, लेकिन मक्का व्यापारी कितना खरीद रहे हैं, private लोग किस रेट में मक्का खरीद रहे हैं? 500 से 600 रुपया क्विंटल, एक किसान की लागत भी पूरी नहीं हो रही है. अब क प्रश्मीर से लेके कन्या कुमारी तक आप असम से लेके गुजरात तक किसी भी राज्य को उठा के देख लीजिए आपको वहाँ पे बिहार के मजदूर भाई जरूर मिलेंगे और जो लोग ये दूसरे राज्यों में मजदूरी करने के लिए जाते हैं आप इन में से कर रहे हैं मुझे वो दिन याद है जब जबरदस्ती करके इन कानूनों को संसक में पास किया जा रहा था तो उस समय हमारे देश के मानने प्रधानमंत्री ने कहा था कि ये कानून बिहार में लागू हुए थे और बिहार के किसानों का बहुत भला हो गया मेरे किसान भाईय लेकिन प्रधानमंत्री जी इस बरबादी को तरक्की बता रहे हैं यदि ऐसी बरबादी को तरक्की मानते हैं तो ऐसी तरक्की हमें नहीं चाहिए भारत के किसान ऐसी तरक्की नहीं चाहता है और दूसरी बात किरशी मंत्री जी आपके ही राज्य की यदि बात करूँ यान 25 जून 2020 से ये किर्शी जबर्दस्ती किसानों के उपर थोपे गए तो उसके बाद से लेकि अब तक लगबग 6 महीनों में मध्य प्रदेश की सरकारी मंडियां दफन हो गई मध्य प्रदेश में टोटल किर्शी मंडिया है 268 उसमें 47 मंडिया पूरे तरीके से ठप हो गई 143 मंडियों में कारोबार 50-70 फीजबी कम हो गया खरीफ के सीजन की सभी क्रॉप मध्य प्रदेश के अंदर आदे से भी कम दाम पे विकी और दूसरी तरफ मध्य प्रदेश का मंडिया एक 1922 का सबसे बहतरीन एक्ट में से एक माना जाता है पिछले साल इनी चे महीनों में यानि बात कराऊं 2019 की अब 2021 आ गया तो 2019 में उनी चे महीनों में मंडिया टेक्स कोलेक्शन हुआ था 600 करोड रुपे का लेकिन 2020 में यानि पिछले साल उनी चे महीनों में टेक्स कोलेक्शन हुआ मातर 220 करोड का यानि टेक्स कोलेक्शन रह गया सिर्फ 36% अब मेरे किसान भाईयों समझने की बात यह है कि वापे मंडी करमचारियों को तंक्वा देने के लिए पैसे नहीं है और दूसरी तरफ किसान का दाम बाहर आधे से भी कम दामों पे बिक रहा है अब आप इसी चीज़ को और एक्स्प्लेन करके समझिए यह हो क्या रहा है जो यह प्राइवेट मंडिया होंगी जहांपे कोई टेक्स नहीं लगेगा किसी भी तरह का व्यापारी को किसी भी तरह का लाईसेंस नहीं चाहिए होगा तो आप होगा क्या यह समभा हो है कि दो साल तीन साल तक बहार व्यापारी आपको MSP से दस रुप्या ज़्यादा दे दे हो सकता है ये लेकिन जब दो से तीन साल में उसकी पूरी मोनोपोली हो जाएगी उसका पूरी उसकी दादागेरी हो जाएगी पूरा उसका एकाधिकार हो जाएगा फिर वो अपना असली रंग दिखाएगा उस समय तक सरकारी मंडियां बरबाद हो चुकी होंगी फिर वो किसान का दाम, किसान की फसल ओने पोने दामों पर खरीदेगा जिस तरीके से मंडी एक्ट बनने से पहले किसानों का सोशन होता था रहबर आजम दीन बंदू छोटू राम जी ने ये मंडी एक इसलिए बनाया था किसान का सोशन बंद हो जाए क्योंकि उससे पहले क्या होता था जब किसान की फसल आती थी सारे व्यापारी अपना गिरो बना लेते थे, गट जोड बना लेते थे फसलों के दाम गिरा देते थे और उसको फिर खरीद के बड़े-बड़े गुदामों में स्टोर करते थे, किसान का भी एक्स्प्लिटेशन होता था और एक आम इनसान का भी एक्स्प्लिटेशन होता था दूसरी बात इसमें समझने की ये है जिसे एक्जामपल दूम है जीयो का और BSNL का जब जीयो शुरू में आया तो फ्री में इंटरनेट बाट रहा था ना जीयो लेकिन धीरे धीरे करके बाकी दूसरे जो कम्पीटीटर थे वो सब खतम कर दिये जीयो ने और आज जीयो की ददागिरी हो रही है तो जीयो लगातार अपने जो उसके प्लान है उसकी कीमत बढ़ाता जा रहा है ठीक इसी तरह के इसी तरीके से मंडी सिस्टम में होगा दूसरी बात इस कानून के अंदर कहीं कोई MSP का जिकर नहीं है जो APMC Act है उसके तहट कहीं न कहीं सरकारों की जिम्मेदारी बनती है कि किसान का समान MSP पर खरीदा जाए लेकिन अब नए Act के तहट सरकार अपनी जिम्मेदारी और जवाब देही से भाग रही है मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ 2018 का केस जो मद्यपरदेश हाई कोट में हुआ अनदाता किसान समीती वर्सिस मद्यपरदेश गौर्मेंट उस अपने केस में जो फैसला सुनाया मद्यपरदेश हाई कोट ने उसमें साफ साफ लिखा है कि 1972 मंडी Act के अनुसार ये चीज़ जरूरी है कि मंडी के अंदर किसी भी फसल की पहली बोली जो लगेगी वो MSP से कम नहीं होनी चाहिए यानि ये APMC Act ये हमें अधिकार देता है कि हमारा समान MSP परी खरीदा जाए लेकिन अब नए Act के तहट सरकारें अपनी उस जवाब दे ही और जिम्मेदारी से भाग रही है ये है इन कानूनों में काला और सबसे बड़ी बात क्रिशी मंतरी जी आपके इराज्य की फिर बात करूंगा राए सेन में, हर्दा में बहुत जगह भी ऐसे केसिज आई पिछले छे महीनों में जहां पे कोई व्यापारी 10 करोड का समाल लेके भाग गया 5 करोड का समाल लेके भाग गया आप तो कहते हैं कि ऐसे केसिज में आप 30 दिन में फैसला करा देंगे लेकिन किसानों को 3-3-4 महीने हो गए ठोकरे खाते हुए उनका अब तक कोई फैसला नहीं हुआ ना तो उनको उनकी फसल मिली और नहीं फसल के उनको दाम मिले ये सिचुवेशन है और दूसरी बात एक मैं आपको एक और चीज़ बताता हूँ इन कानूनों में क्या काला है मुझे तो लगता है इन कानूनों में सब कुछ काला है और ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ भाजपा के कई परवक्ताओं ने बार बार टीवी पे एक जुमला फैका कि एक कानून बनाने से पहले 93 लाग किसानों से चर्चा हुई थी लेकिन एक किसी समझदार व्यक्ति ने जब आर टीवी लगाई और सरकार से जवाब मांगा कि आखिर वो 93 लाग किसान कौन से है दिन के साथ सरकार ने चर्चा की तो जवाब आया आर टीवी के उस जवाब में कि सरकार के पास ऐसा कोई डाटा नहीं है यानि सरकार ने कोई चर्चा ही नहीं की और ये तीनों कानून जबरदस्ती थोप दिये अरे मंत्री जी कोई नगर निगम की बैठक होती है न तो उस बैठक की भी मिनट्स होती है तो ऐसा कैसे हो गया कि आपने 93 लाग किसानों से चर्चा कर ली और उनकी कोई मिनट्स नहीं थी तो हकीकत तो ये किसी से चर्चा की ही नहीं गई और दूसरी बात इसी कानून की बात करें इसकी जो धारा नमबर पांच में जो आपने कहा कि भाई ए मार्केटिंग को आप बढ़ावा देंगे और आपका दावा है कि उससे बिचोली ये कम हो जाएंगे मंत्री जी हम थोड़े से कम पढ़े लिखे हैं और आपके मैं निवेदन करता हूँ आपके अधिकारियों से हमें वो समझा दे इमार्केटिंग के तहत सरकार के पास ऐसा क्या मेकनिजम है जिससे वो किसी भी किर्शी उत्पात की फिजिकल डिलिवरी को सुनिश्चित कर देंगे उसको और सरल भाशा में कहूँ तो इमार्केटिंग का नुभाव ये रहा है कि एक वैक्ति कोई भी किसान की फसल खरीदेगा वो उसकी फिजिकल डिलिवरी नहीं लेगा वो अपना कमीशन बनाएगा आगे किसी को बेच देगा दूसरा उसकी फिजिकल डिलिवरी नहीं लेगा अपना कमीशन बनाएगा तीसरे को बेच देगा चोथे को बेच देगा ऐसे करके 10-12 को बेच दी जाती है लास्ट में कंजूमर को भी ज़्यादा रेट में वो मिलती है और किसान को भी कम रेट पे मिलती है किसान को भी कम मुल्ले मिलता है मैं एक्जामपल दे देता हूँ आपको असम के चाय के किसानों का बैंग्जामपल देता हूँ आपको केरल के रबड के किसानों का, इ-मार्केटिंग सिस्टम ने चाय के किसानों को और रबड के किसानों को पूरे तरीके से बरबाद कर दिया, तो मैं उम्मीद करता हूँ किरशी मंतरले के अधिकारी कम से कम यह जरूर बताएंगे, कि सरकार ने किसानों से यह अधिकार छीन लिया सिविल कोर्ट जाने का मंत्री जी हमारे جो शहीद हुए थे अजादी के अंदोलन में जो हमारे बड़े बड़े लोग इन्होंने शहादत दी थी उन्होंने अपनी शहादत इसलिए दी थी कि हर एक भारतिये को लोगतांत्रीक अधिकार मिले हर एक भारतिये को fundamental rights मिले इसलिए नोंने कुर्बानी दी थी लेकिन मुझे पता नहीं क्यों मोदी सरकार की एक आदत है जब भी किसानों के लिए कोई कानून बनाए जाते है तो उनमें कि ये रूल जरूर होता है कि किसान सिविल कोर्ट नहीं जा सकता मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ 2014 का भूमी अधिग्रेन अध्यादेश जो जब रदस्ति किसानों पर थोपने का परियास किया गया था लेकिन देश के किसान उस समय भी एक जुट होकर खड़े हो गए थे और सरकार को वो अध्यादेश वापस लेना पड़ा था उसमें भी आपने ये लिखा था कि अधिग्रेन के दौरान कोई भी किसान कोर्ट नहीं जा सकता है इन कानूनों में भी यही है कि किसान सीविल कोर्ट का दरवाज़ा नहीं खटक खटा सकता वो सिर्फ SDM के पास जा सकता है जिलादिकारी के पास जा सकता है अब किसान भाईयों नौजवानों एक बात आप समझिये जो SDM और जिलादिकारी हैं जो DC हैं ये तो सरकार का ही पार्ट है ना और ये तो हमेशा डारेक्ली इंडारेक्ली पॉलिटीशन्स के कही न कहीं दबाओं में रहते हैं और पॉलिटीशन्स व्यापारियों के दबाओं में रहते हैं क्योंकि चुनाओ के दारान वो व्यापारी पॉलिटीशन्स की फंडिंग करते हैं उसके पॉलिटीशन्स वैपाईयों की मदद करते हैं जो हमारा कोट सिस्टम है ये सरकार से बिलकुल अलग है ये सरकार के अंडर नहीं आता ये अपने आप में इंडिपेंडेंट है लेकिन अब किसानों से ये दिकार भी शीना जा रहा है तो ये इन कानूनों में काला है ये दि मैं बात करूँ है असेंशल कमोडिटी एक पे जो आपने बदलाओ किया है इसमें समझने की बात ये है कि उसके सक्षन नंबर टू बी के पेराग्राफ नंबर दो में साफ साफ ये लिखा गया है कि जो stock limit जो हटा दी गई है सरकार नहीं से amendment के जरीए उसमें ये लिखा है कि यदि haughty culture products के दाम 100% बढ़ गए और अनाज के दाम 50% बढ़े तो दोबारा से stock limit लगेगी लेकिन वो stock limit सिर्फ किसानों पे लगेगी वो stock limit कंपनियों यानि value chain participants और प्रोसेसर्स पे नहीं लगेगी ऐसा क्यों? क्योंकि सरकार कंपनियों का फाइदा करना चाती है और किसानों को नुकसान में लेके जाना चाती है और मैं तो सभी देशवासियों से ये अपील करता हूँ देशवासियों एक बात आप समझिये कि किसान तो चलो अपना अन पैदा करता है वो तो इसको खा लेगा लेकिन जब ये पूरा सिस्टम ये पूरा अनाज का भंडारन ये ये काला बाजारी और जमाक खोरी करने की छूट जब व्यापारियों को मिल जाएगी तो आम जनता के साथ क्या होगा अब एक बात समझिये पानी की बोतल पानी जो प्रकृति हमें देती है जो कोई कंपनी नहीं बनाती है उस पानी को भी ये 20 से 25 रुपे लीटर में बेच रहे है जब अनाज पूरा इनके कंट्रोल में आ जाएगा तो आपके घरों में जो आता आता है न वो आता आएगा 500 रुपे किलो 600 रुपे किलो तो आज किसान समाज सिर्फ अपनी नहीं पूरे देश की सभी वर्गों के लड़ाई लड़ रहा है अब मैं यदि बात करूँ ये जो इस कानून के एक दूसरा पहलो भी बताऊँ जो ये एसेंशल कोमोडिटेक्ट में जो एमेंडमेंट किया गया है इसके माध्यम से सरकार गरीब की रोटी छीन के बड़े बड़े व्यापारियों का मुनाफ़ा कराना चाहती है सीधी सी बात ये है अब बात करने कांट्रेक्ट फार्मिंग की कर लेते हैं उसकी दाहा नमबर आठ भी और नो में सरकार ने क्या लिखा है कोई भी वेक्ती जो किसान की जमीन लेगा कांट्रेक्ट पे वो उस जमीन के उपर कोई भी इंफ्रोस्ट्रक्चर खड़ा कर सकता है और उस इंफ्रोस्ट्रक्चर भो खड़ा करने के लिए किसी भी राज्य सरकार या किंदर सरकार की स्कीम के तहट क्रेडिट ले सकता है यहाँ पे सरकार ने चला की क्या की है? सरकार ने लोन नहीं लिखा, सरकार ने क्रेडिट लिखा है मेरे देश वासियों आप मुझे एक बात बताईए हमारे देश में किसी भी स्कीम के तहट जब लोन मिलता है तो वो लोन किसी चीज़ की गारंटी के उपर होता है हवा में लोन नहीं मिलता है हवा में लोन तो सिर्फ बड़े-बड़े कॉर्पोरेट घरानों को मिलता है जो करजा लेते हैं और लेके भाग जाते हैं, फूर हो जाते हैं जैमालिया जैसे, नीरव मोदी जैसे, बड़े-बड़े मुकेशंबानी जैसे, अडानी जैसे जिन्होंने भारी भरकम करज ले रखा, किसी ने ढाई लाग करोड का, किसी ने सवा लाग करोड का पता नहीं कितना कितना ले रखा है तो यहां पे जो वो व्यापारी जो उस इंफरस्ट्रक्चर को बनाने के लिए जो क्रेडिट लेगा यानी लोन लेगा वो किसान की जमीन के उपर होगा और दूसरी बात उसमें आगे लिखा है कि कांट्रेक्ट पीरिड पूरा होने पे या तो व्यापारी उस जमीन को एजिट्रीज लोटा दे जैसे उसने पहले ली थी उस इंफरस्ट्रक्चर को तोड़ दे या फिर वो इंफरस्ट्रक्चर एजिट्रीज खड़ा रहेगा और जाए मैं उम्मीद करता हूँ अब आप सबको समझ में आ गया होगा कि ये कानून काले कानून क्यों है दूसरी हमारी मांग जो है MSP गारंटी कानून बनना चाहिए बहुत शॉर्ट में आपको बताता हूँ 2011 में जब हमारे परधानमंतरी मुख्यमंतरी होते थे गुजरात के और ये कंजूमर अफियर कमेटी के चेर्मेन होते थे तो उस समय मुख्यमंतरी नरिंदर मोदी ने एक रिपोर्ट भेजी थी उस समय के परधानमंतरी मनमोहन सिंग जी को और उस रिपोर्ट के सेक्शन नंबर B3 में खुद इन्होंने ये मांग की थी कि किसानों के लिए MSP की गारंटी होनी चाहिए खाली MSP गोशित करने से कोई काम नहीं बनेगा किसानों के लिए MSP की गारंटी होनी चाहिए तो परधान मंत्री नरेंदर मोदी जी जो बात आप खुद कह रहे थे 2011 में जिस बात की पैरवी आप खुद कर रहे थे परधान मंत्री बनने से पहले आज आप अपने ही वादे से क्यों मुकर रहे हैं जिस तरीके से आप स्वामी नाथन आयोग की रिपोर्ट लागू करने के वादे से मुकरे ठीक इसी तरीके से MSP गारंटी के वादे से मुकर रहे हैं और दूसरी बात OECD ICRER की रिपोर्ट ये साफ साफ कहती है मेरे देशवासियों ये बात आप ध्यान से सुनिएगा OECD ICRER की रिपोर्ट कहती है कि पिछले 17 सालों में इंदुस्तान के किसानों को जो उचित MSP नहीं मिला उसके कारण भारत के किसानों को 45 लाख करोड रुपे का नुकसान हुआ है जो 45 लाख करोड रुपे हमें मिलने चाहिए थे वो हमें नहीं मिले और नाबाड की रिपोर्ट क्या कहती है भारत के किसानों के उपर मातर 9-10 लाग करोड रुपे का करज है भारत में मातर 22% किसानों के उपर करज है और एक किसान के उपर एवरेज करज है 1 लाग रुपे तो हमारे उपर करजा है 9 से 10 लाग क्रोड रुपे का और जो सरकारों के उपर हमारा बकाया है जो सरकारों ने हमें नहीं दिया वो है 45 लाग क्रोड रुपे यदि वो हमें 45 लाग क्रोड रुपे दे दे तो इस 10 लाग क्रोड रुपे का करजा भी खतम हो जाएगा और उसके जो ये मार्केट है, ये 17 लाग करोड रुपे का है, 14 लाग करोड रुपे का तो अभी भी ट्रेडिंग हो रही है, आप यदि MSP गारंटी कानून बनाएंगे, तो आपको हर साल जुरूत पड़ेगी मातर 3 लाग करोड रुपे की, और मैं तो पूरून बात मेरे किसान भाईय सबसे मैं तो पूरून बात, अब ये 3 लाग करोड रुपे कहां से आएंगे, ये भी आपको समझना होगा, हमारे देश में हर साल 90,000 करोड रुपे के खाद्यान तेल मंगाए जाते हैं, क्यों मंगाए जाते हैं, क्योंकि उसमें सबसे बड़ा वेक्ति जो उसमें पूरी डिलिंग करता है, वो है गौतम अडानी, उसको हर लीटर में 5-10 रुपे का प्रॉफिट होता है, तो उसको प्रॉफिट करने के लिए, चाहिए किसी के भी सरकार रही हो, सिर्फ उसके प्रॉफिट के लिए 90,000 करोड रुपे के खाद्यान तेल बाहर से मंगवाई जाते है 80,000 करोड रुपे की डाले बाहर से आयात की जाती है, और मुझे याद है, जब मोजांबिक में ये डाल का एग्रिमेंट हो रहा था, तो हमारे परधान मंतरी ने कहा था, कि भारत की सरकार उनको सब कुछ एक्वेपेंट देगी, सारी चीज़ें देगी, उनसे डाल खरीद बेगी, वो दाल पैदा करें, यदि हमारी सरकार यही गारंटी भारत के किसानों को दे दे, कि भारत के किसान फसलें उगाएं, भारत के किसान ऐसी फसलें उगाएं, जिससे खाद्यान तेल की पूरती हो जाएं, भारत के किसान दाल की खेती करें, ये फसलें लगाएं, तो 80,000 क्रोड रुपे दालों कि उसमें बच जाएंगे 90,000 क्रोड रुपे जो खाद्यान तेल का इंपोर्ट होता है वो बच जाएंगे तो 1,70,000 क्रोड तो यहीं से आ गया जो मिल्क पौडर इंपोर्ट करते हैं उसको बंद कर दिया जाए सरकार अपने किसानों को दूद का अच्छा रेट दे वहां से पैसे बचेंगे जो अपकी बार 5,000,000 क्रोड तो ऐसे ही आ जाएंगे न और सबसे मैं तो पूर्ण बात प्रदानमंत्री नारा तो देते हैं आतम निर्भर भारत बनाने का यदि आप ये किर्शी उत्पादों का इंपोर्ट बंद कर देंगे परदानमंत्री जी और अपने किसानों को MSP गारंटी देंगे तो फिर भारत असली माईनों में आतम निर्भर भारत बनेगा सिर्फ जुमला बाजी करने से आतम निर्भर भारत नहीं बनेगा जैसा कि आपकी सरकार कर रही है और एक अंतिम बात में आपको बताना चाहता हूँ कि इन कानूनों में क्या काला है मुझे तो लगता है सरकार की नीतियों में भी काला है और सरकार की नियत में भी काला है ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ 2017-2018 के बाद से सरकार ने FCI Food Corporation of India को कोई भी धन आवंटित नहीं किया है अब तक जो बजट आये हैं उसमें FCI को जो पहले food subsidy के नाम पे जो धन आवंटित होता था जो उसको बजट मिलता था वो बंद कर दिया गया है जब से मोधी सरकार आई है तब से लेके अब तक FCI के उपर करजा चार गोना से भी अधिक बढ़ गया है अब FCI मजबूर होता है हर साल National Small Saving Fund से करजा लेने के लिए आज के दिन FCI के उपर लगबग सवा 3,5-3,5 करोड रुपे का करजा है जो 2014 से पहले 75-80,000 करोड होता था ये बात मैंने आपको इसलिए बताई क्योंकि सरकार एक गराउंड तयार कर रही है FCI को भी बेचने का सरकार ने हवाई अड़े बेचे, एरलाइन्स बेचे, और सारी सरकारी कमपनियां बेच दी उससे पहले एक माहौल बनाया, उन कमपनियों को, उन एरलाइन्स को घाटे में दिखाया गया और उसके बाद उनको बेच दिया गया अब समझने की बात यह है, जब FCI ही प्राइवेटाईज हो जाएगा जब FCI ही बिक जाएगा, तो फिर प्राक्यूर्मेंट कहां से होगी तो इसलिए मैंने पहले जैसे कहा, सरकार की नीतियां भी काली है और सरकार की नियत भी काली है अब मेरे देशवासियों, मेरे किसान भाईयों, मेरे नوجवानों किसान एकता मोर्चा ने आपको संक्षित समय में आसान शब्दों में आपको बताया है कि इन कानूनों में क्या काला है, और क्या हमारी मांगे है, सरकार क्या कह रही है अब मैं आपसे उम्मीद करता हूँ, इस वीडियो को आप अधिक से अधिक लोगों तक पहुचाईए ताकि हमारे सभी किसान भाईयों को, सभी नوجवानों को मालूम चले, इन कानूनों में क्या क्या काला है और उसके बाद कोई भी मीडिया वाला बंदू, कोई भी alternative मीडिया platform जब भी आपसे सवाल पूछे तो आप छाती ठोक के जवाब दिया कीजिए, कि इन में ये ये गलतिया है दीन बंदू छोटो नाम जी एक बात कहते थे, कि हे भोड़े किसान, दुश्मन ले पैचान और बोलना ले सीख तो आप बोलना सीखिए, जब आप बोलेंगे, तब आपकी मांगे पूरी की जाएंगी अंत में फिर हाज जोड़के नेवेदन है, किसान एकता मोर्चा पेज को अधिक से अधिक लाइक कीजिए, अधिक से अधिक शेयर कीजिए जो ये किसान एकता मोर्चा की टीम है, ये वोलन्टीरिली बहुत अच्छा काम कर रही है बलजीत भाई जो इसके हेड है, पूरे किसान अंधुलन की आवाज को ये कई गुना करके पूरी दुनिया में लेके जा रहे है तो ये टीम भी बधाई के काबिल है, और जो आप वीडियो को अधिक से दिक शेयर करेंगे, पेज को अधिक से दिक लाइक करेंगे, इनका भी होसला बढ़ेगा और अंत में ध्यान रखिएगा, कि हमारे पास, यानि किसानों के पास, इन पॉलिटिकल पार्टिस की तरह कोई पेड आईटी सेल नहीं है, जो हमारे आईटी सेल वाले हैं, ये भी अंधुलन कारी हैं, इसलिए आप हमारी बात अधिक सदिक लोगों तक पहुंचाएए, ज जवान, जे किसान, जे भारत, जे हिंद.